हेलो एवरीवन, इस वीडियो में यार हम डिस्कस करने वाले हैं अगर आप AKTU के किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में बताऊंगा AKTU की 10 प्राइवेट कॉलेज जिसमें अगर आपको एडमिशन मिलता है तो आपका जो प्लेसमेंट है काफ़ी अच्छा हो सकता है। और अगर आप AKTU की किसी कॉलेज से अगर बीटेक करना ही चाहते हो तो आप इन टॉप 10 AKTU की कॉलेज से कर लोगे तो आपका करियर में बहुत अच्छी ग्रोथ होगी। और AKTU की बेस्ट कॉलेज है ये प्राइवेट, जहाँ पर एडमिशन प्रोसेस भी बताऊँगा कि इसका एडमिशन प्रोसेस क्या होता है। लेकिन ये मान लो कि अगर आपने इस कॉलेज से अपना बीटेक किया है, अगर आप AKTU के किसी भी कॉलेज में एडमिशन ना लेके AKTU की इन टॉप 10 कॉलेज में एडमिशन लोगे तो आपका प्लेसमेंट 100% होगा और एक बेस्ट प्लेसमेंट होगा। तो चलिए यार वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है यार, अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलेगी सबसे पहले। तो मेरे भाई यहाँ पर जो सबसे पहले नंबर पर कॉलेज आ जाती है वो यहाँ पर आपकी है अजय कुमार गर्ग इंजीनियरिंग कॉलेज, जो कि 1998 में बनी थी। और अगर आपकी फ़ीस की बात करूँ तो इसमें जो फ़ीस है वो one lakh forty one thousand seven hundred fifty six के समथिंग है एक साल की। तो अब आप कहोगे कि भैया यहाँ पर फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है, तो देखो एक वीडियो में ऑलरेडी डिटेल्ड में बता चुका था कि जिन कॉलेज की फ़ीस ज़्यादा होती है वो कॉलेज बेस्ट होती हैं, या जिन कॉलेज की फ़ीस कम होती है वो बेस्ट होती हैं, या कौन सी कॉलेज बेस्ट होती है। तो यार एक बार उस वीडियो में अगर आपने नहीं देखी तो एक बार ओवरव्यू दे देता हूँ। देखो कॉलेज वो बढ़िया नहीं होती जिसकी फ़ीस ज़्यादा होती है या फ़ीस कम होती है। कॉलेज वो बढ़िया होती है जो जितना मैं उस पर इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ उसका रिटर्न मेरे को अच्छा मिल सके। लाइक अगर मैं 1 लाख कॉलेज की फ़ीस दे रहा हूँ तो मेरा प्लेसमेंट उस 1 लाख के हिसाब से हो सके। लेकिन देखो बहुत सारी कॉलेज ऐसी हैं जो आपको 20,000, 30,000, 40,000 पर ईयर के हिसाब से आपको बीटेक करा देंगी, लेकिन या तो वो प्लेसमेंट नहीं देंगी। प्लेसमेंट लगेगा तो 8,000, 10,000, 12,000, 15,000, ये रियलिटी बता रहा हूँ। बीटेक वालों का इतना ही प्लेसमेंट जाता है एक नॉर्मल कॉलेज से। AKTU का बता रहा हूँ, जो AKTU की और कॉलेज है, एक नॉर्मल कॉलेज है जो कि 30,000, 40,000, 50,000 में अपने यहाँ बीटेक कराती हैं। लेकिन अगर आप एक लाख इकतालीस हज़ार रुपये एक साल का खर्च करोगे ना तो ये कॉलेज आपको 35 से 40,000, 50,000 का पैकेज दे रही होगी पर मंथ का। तो यार यहाँ पर आप एक यहाँ पर जो अभी इन्वेस्ट कर रहे हो वो तो देखो, लेकिन जो आपका रिटर्न आएगा वो भी तो देखो। बीटेक में अगर आप एक नॉर्मल सी कॉलेज से करते हो जिसकी फ़ीस 40,000 है एक साल की, एक अगर 4 साल की फ़ीस की बात करूँ तो 1,60,000 पे हो गया पूरा बीटेक का। आप बोलोगे जितनी यहाँ तो इतनी एक साल की फ़ीस है, लेकिन ये भी देखो कि वो प्लेसमेंट भी नहीं कराएगी कॉलेज। भाई ये प्लेसमेंट कराएगी 40-50 हज़ार रुपये का एवरेज प्लेसमेंट जाता है। तो किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए उसकी फ़ीस तो देखो ही देखो, लेकिन उसका प्लेसमेंट भी देखो कि इसका प्लेसमेंट क्या है, या मैं जितना पैसा आज इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ कॉलेज में 4 साल तक जो करूँगा आने वाले टाइम में, उसका रिटर्न कितने टाइम में मुझे वापस मिल रहा होगा।
तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब चलो नेक्स्ट कॉलेज की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कॉलेज है मेरे भाई यहाँ पर काइट, जो कि गाजियाबाद में काफ़ी अच्छी कॉलेज है, यार नाम भी सुना होगा, 1998 में ही बनी थी और इसकी फ़ीस एक लाख अड़तीस हज़ार के समथिंग है। ये थोड़ा सा अप्रॉक्स हो सकता है, ठीक है, एग्जैक्ट आपको कॉलेज में जाके बात करने के बाद ही पता चलेगा, तो एकदम एग्जैक्ट तो नहीं बता रहा, लेकिन हाँ अप्रॉक्स जो कि आपको देखने को मिलेगा तो इतना ही मिलेगा। थर्ड कॉलेज है आपकी गाजियाबाद की ही मोस्ट ऑफ द कॉलेज हैं जो कि टॉप में है। एक है A V E S engineering college Ghaziabad, 2000 में ये बनी थी और इसकी फ़ीस एक लाख छत्तीस हज़ार छः सौ के समथिंग है। इनका एडमिशन प्रोसेस क्या होता है वो वीडियो के एंड में मैं डिस्कस कर रहा हूँ। हर कॉलेज का सेम ही रहता है, तो वो वीडियो को एंड में मैं बता रहा हूँ इन कॉलेज के बारे में डिस्कस करने के बाद। फिर आपकी है Galgotias college of engineering and technology, जो कि नोएडा में है, आपकी ग्रेटर नोएडा में 2000 में इस्टेब्लिश्ड हुई थी और एक लाख पच्चीस हज़ार समथिंग इसकी फ़ीस है। अगर मैं फिफ्थ कॉलेज की बात करूँ यहाँ पर तो मेरे भाई वो है J S A J S A academy J S S academy of technical education, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो फिफ्थ कॉलेज है J S S academy of technical education Noida में है, आपकी 1998 में बनी थी। फ़ीस है इसकी one lakh thirty seven thousand eight hundred fifty रुपये। सिक्स नंबर पर यहाँ पर जो रैंक करती है वो है आपकी I A I M S engineering college, जो कि गाजियाबाद की है। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया most of the college Ghaziabad की ही है, जो AKTU के टॉप टेन में है। वो 2002 में है और एक लाख तैंतीस हज़ार छः सौ निन्यानवे इसकी फ़ीस है। सेवन्थ कॉलेज है यहाँ पर आपकी Rajkumar Goyal institute of technology Ghaziabad, 2000 में इस्टेब्लिश्ड है और एक लाख फाइव एक लाख टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की समथिंग इसकी फ़ीस है। उसके बाद है आपकी एट्थ नंबर पर J G L Bajaj greater Noida 2017 में बनी थी और भाई इसका जो फ़ीस है वो अवेलेबल नहीं था इनकी वेबसाइट्स पर, इसलिए मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है। उसके बाद नाइन्थ है यहाँ पर institute of engineering and technology और ये 1984 में है, मतलब काफ़ी पुरानी कॉलेज है और इसकी फ़ीस है 90,000 के समथिंग। टेंथ कॉलेज यहाँ पर जो रैंक करती है वो है I I M T college of engineering greater Noida और ये 1994 में बनी थी और इसकी फ़ीस है एक लाख ट्वेंटी थाउजेंड के समथिंग। तो यहाँ पर ये आपकी टॉप टेन कॉलेजेस हैं जो कि AKTU की टॉप टेन में आती हैं, ठीक है। तो अभी हम एडमिशन प्रोसेस की बात कर लेते हैं। तो मेरे भाई मैं यहाँ पर अगर एडमिशन प्रोसेस की बात करूँ तो दो तीन तरीके हैं जिनसे एडमिशन हो सकता है। एक तो सबसे पहले अगर आपने जेईई मेंस का एग्ज़ाम दिया था और आपकी रैंक पचपन हज़ार से लेकर चार लाख तक है तो आपको इन टॉप टेन में से किसी एक कॉलेज में एडमिशन हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। और भाई सेकंड है डायरेक्ट एडमिशन हो सकता है मैनेजमेंट को, कोटा से, जिसमें कि फ़ीस ज़्यादा जाती है। और थर्ड है आपके ट्वेल्थ के मेरिट बेस्ड पर भी यहाँ पर, मैं ये नहीं बोलूँगा सभी कॉलेजेस अपने यहाँ एडमिशन लेती हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द कॉलेज यहाँ पर आपके ट्वेल्थ में कितना स्कोर किया उसके मेरिट बेस्ड पर आपको यहाँ पर एडमिशन मिल सकता है। तो ये इनका एडमिशन प्रोसेस है AKTU की जो टॉप टेन कॉलेजेस है।
और यार AKTU की और जो नॉर्मल कॉलेजेस है उसमें तो आपको ना एग्जाम देना होता है ना कुछ करना होता है, जस्ट आपको फ़ीस देनी है। उनको बस ये मतलब होता है कि बच्चा हमारे यहाँ आ जाए, हमको फ़ीस दे दे, हमारी कॉलेज को, हमारा उसमें भला हो जाएगा। लेकिन यार ऐसी कॉलेज ना तो प्लेसमेंट कराती हैं एट द एंड, और अगर प्लेसमेंट कराती हैं आठ हज़ार, दस हज़ार, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, ये बीटेक वालों का प्लेसमेंट होता है और ये मैं हकीकत बता रहा हूँ। आई होप ये वीडियो यार इन्फॉर्मेटिव रही होगी। आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।